हेलो मेरे प्यारे बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे आप सब लोग। आज मैं Class 8 का chapter Cell Structure and Function का लेक्चर नंबर 7 लेकर आया हूं। इस चैप्टर का ऑलरेडी हम लोग 6 लेक्चर कर चुके हैं, जो लेक्चर बहुत पहले आया था, बट किसी कारण से ये चैप्टर वहीं पर रुक गया था, तो अभी मैं इसको कंप्लीट करा देता हूं। इसका कुछ लेक्चर और बचा हुआ, आई थिंक 4 से 5 लेक्चर और आएगा इस चैप्टर का। उसके बाद ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। ये चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चैप्टर आपको क्लास 9th में भी पढ़ना है। क्लास 9th में जो मैं Class 8 में पढ़ाऊंगा, इसी के सेम लेवल पर क्लास 9th में भी आपको पढ़ाया जाएगा। अगर आज आप पढ़ लेंगे तो क्लास 9th में आपको ये चैप्टर नहीं पढ़ना पड़ेगा, सब चीज आपको आता रहेगा जो क्लास 9th में है। ठीक है, तो ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा हो सकता है कि आप लोग इस चैप्टर का बहुत सारा चीज भूल चुके होंगे, तो मैं 10 मिनट जो जो पहले पढ़ाया वो सब रिवाइज करवा दूंगा। ठीक है, आज हम आपको बताएंगे Shape ऑफ Cell के बारे में। अलग-अलग Cell का अलग-अलग Shape होता है। फिर आज हम आपको बताएंगे Life span of cells, वो जो Cell है वो कितना दिन तक जिंदा रहता है। फिर आज हम आपको बताएंगे Size of Cell, जो आप Cell देखते हो आखिर उस Cell का साइज कैसा होता है, Shape कैसा होता है, उसके बारे में। फिर आज हम लोग बात करेंगे Growth and division of Cell, Cell का ग्रोथ कैसे होता है, Cell का डिवीजन कैसे होता है। डिवीजन डैट मीन्स रिप्रोडक्शन, मतलब Cell एक Cell से दो Cell कैसे बनता है। उसके बाद आज हम लोग बातें करेंगे Structure and functions of Cell. Cell का आज हम लोग एक बेसिक सा डायग्राम बनाएंगे, प्लांट Cell और एनिमल Cell का, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसके बारे में आज हम लोग थोड़ा सा समझेंगे। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर को हम शुरू करते हैं। अगर आप लोग इससे पहले का 6 लेक्चर नहीं देखे हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप भूल गए हैं इससे पहले का लेक्चर तो मैं एक बार सब रिवाइज करा देता हूं। ठीक है, बोर्ड पूरा गंदा हो गया भाई।
चलिए कॉपी में हेडिंग लगाइए cell structure and function. Cell structure and functions. सभी लोगों को ये पता है कि सेल क्या होता है? नहीं पता है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको। जैसे मान लीजिए ये एक घर है, आपका घर है, ठीक है, ये खिड़की है, ये सब आपका घर है, ठीक है। ये जो घर है वो क्या चीज से बना होगा बताइए? ब्रिक से बना होगा, ईंट से बना होगा। ये घर क्या चीज से बना होगा? ब्रिक से बना होगा, ठीक है। वैसे ही सिमिलरली जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या होता है? जिसके पास लाइफ होता है, ठीक है। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो ह्यूमन हो गया, चाहे वो प्लांट हो गया, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, सब क्या है? लिविंग है, उसके पास लाइफ है। तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका बॉडी जैसे घर ब्रिक से मिलकर बन रहा था, वैसे ही जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका बॉडी क्या चीज से बना होता है? सेल का बना होता है। जैसे मान लीजिए लिविंग ऑर्गेनिज्म में ये आदमी है, ठीक है, आदमी है, तो इसका बॉडी क्या चीज का बना होगा? सेल का बना होगा। क्या चीज का बना होगा? सेल का बना होगा, ठीक है। ये जो घर है वो ईंट से बना है, तो आप बोल सकते हैं brick is the structural unit of house, बोल सकते हैं ना? क्या बोल सकते हैं? Bricks is the structural unit of house, structural unit of house. जिन जिन लोगों को ये सब आता है वो स्किप कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं। वैसे ही आप यहां पर क्या बोल सकते हैं? Similarly cells is the structural unit of living organism, बोल सकते हैं ना? Cell is the structural unit of living organism, unit of living organism. और लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास लाइफ प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का सेल है, ठीक है, ये जो आदमी है इसका बॉडी क्या चीज से बना हुआ है? ऐसा ऐसा ब्रिक से। इस ब्रिक को हम लोग क्या बोल दिए? सेल बोल दिए, ठीक है। Cell is the structural unit of all living organism, ठीक है।
अब ये जो ब्रिक है ना, जिस ब्रिक से पूरा बॉडी लिविंग ऑर्गेनिज्म का बना हुआ है, उसको हम सेल बोलते हैं। इसके अंदर बहुत सारा फंक्शन चल रहा होता है। क्या चल रहा होता है? फंक्शन, ठीक है, बहुत सारा फंक्शंस चल रहा होता है। क्या क्या फंक्शंस चल रहा होता है सब हम आपको आगे पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हो cell is the functional unit of life, ठीक है। क्या बोल सकते हो? Cell is the functional unit of living organism, और लिविंग के पास लाइफ होता है, ठीक है। और यही दोनों डेफिनेशन को कंबाइन कराकर बुक में लिखा होता है cell is the structural and functional unit of living organism या लाइफ। डन। चलिए सेल का डेफिनेशन आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और मैं आपको क्या बताया था पिछले लेक्चर में, ये जो सेल होता है ना, सेल ये दो टाइप का होता है, ठीक है, ठीक है। ऑर्गेनिज्म, सेल नहीं बोलिए, ऑर्गेनिज्म बोलिए, ठीक है। ऑर्गेनिज्म दो टाइप का होता है। एक होता है यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म, कैसा? यूनिसेल्युलर, और एक होता है मल्टीसेल्युलर। बायोलॉजी में सबसे पहले आप वर्ड को ब्रेक करना सीखिए, वर्ड को तोड़ना सीखिए। यूनि का मतलब होता है सिंगल, सेल्युलर का मतलब होता है सेल। ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि सिंगल सेल का बना होता है उसको हम बोलते हैं यूनिसेल्युलर। इसका एग्जाम्पल क्या है यूनिसेल्युलर का? जैसे कि बैक्टीरिया, ठीक है। अब आता है मल्टीसेल्युलर, ऐसा ऑर्गेनिज्म जो बहुत सारा सेल का बना होता है। मल्टी का मतलब होता है मेनी और सेल्युलर का मतलब होता है सेल्स। जो बहुत सारा सेल्स का बना होता है उसको मल्टीसेल्युलर। जैसे human being billions of cell से बना होता है, ट्रिलियंस ऑफ सेल से ह्यूमन कैसा हो गया? मल्टीसेल्युलर, ठीक है। चलिए एक और चीज हम आपको पिछले लेक्चर में बताए थे। अब ये जो सेल्स है ना, सेल्स, ठीक है, सेल ये जब आपस में जुड़ जाता है तो वो टिश्यू बना देता है, ठीक है। क्या बना देता है? टिश्यू। अब ये जो टिश्यू सब होता है जब ये आपस में जुड़ता है तो बनाता है एक ऑर्गन। क्या बनाता है? ऑर्गन। जब आपस में ये सब ऑर्गन जुड़ जाता है तब बनाता है ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। और उसके बाद अल्टीमेटली मतलब फाइनली ऑर्गेनिज्म बन जाता है।
ठीक है, इसको छाप लीजिए। यही सब मैं आपको पिछले छह लेक्चर में पढ़ाया था। पांच लेक्चर आई थिंक छोटा छोटा था, बहुत छोटा छोटा लेक्चर, ठीक है, दस पंद्रह मिनट का। आप लोग बोले थे, मतलब आप लोग नहीं बोले थे, आपसे जो पहले वाला बैच था वो सब बोला था कि छोटा छोटा डालिए, तो मैं एक बार ट्राई करके देखा, बट वो तरीका सही नहीं लगा मुझे, ठीक है। उसके बाद मैं ऐसे पढ़ाने लगा फिर से लिख लिख के, ठीक है। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आ गया इतना समझ में? आगे बढ़े, चलिए हेडिंग डालिए कॉपी में, shape of cells, shape of cells, cell का Shape, ठीक है। जैसे अमीबा, अमीबा के बारे में आपको पता होगा, अमीबा के बारे में जानते हैं, अमीबा। और भी सेल कुछ ले लीजिए, जैसे ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट्स के बारे में पढ़े थे डब्ल्यूबीसीएस क्लास सेवन में, सर्कुलेशन चैप्टर में। तो ये जो अमीबा, ल्यूकोसाइट, ये सब का जो सेल होता है वो इरेगुलर Shape का होता है। किस Shape का? इरेगुलर। इरेगुलर का मतलब क्या होता है? इसका बॉडी रेगुलर नहीं होता है, उसी को इरेगुलर बोला जाता है, ठीक है। मतलब कि इसका कोई फिक्स Shape नहीं होता है। जैसे मान लीजिए ऐसा, कोई रेगुलरिटी नहीं है, जैसा मन है वैसा बना दीजिए, इरेगुलर बॉडी, ठीक है। इसका Shape फिक्स नहीं होता है, ठीक है। डब्ल्यूबीसीएस, अमीबा, इस सब का Shape इरेगुलर होता है, मतलब कि उसका Shape फिक्स नहीं होता है। इसका जो Shape होता है वो चेंजिंग होता है, ठीक है, हमेशा चेंज हो रहा होता है, जरूरत के अनुसार ये अपना Shape बदलता है, चेंज कर रहा होता है, ठीक है। जैसे मैं बताऊंगा थोड़ी देर में आपको अमीबा कैसे कैसे अपना Shape बदलता है, ल्यूकोसाइट कैसे बदलता है, डब्ल्यू बी, डब्ल्यूबीसीएस। जैसे डब्ल्यूबीसीएस अगर कोई भी पैथोजेन को मार रहा होता है, कोई भी बाहरी चीज अगर बॉडी में घुसता है उसको पकड़ के मार रहा होता है, उस समय उसका Shape इरेगुलर होता है, ठीक है। और जब वो हमारे बॉडी में सर्क्यूलेट कर रहा होता है, सर्कुलेशन कर रहा होता है, उस समय उसका Shape राउंड होता है। बताऊंगा थोड़ी देर में, डोंट वरी, ठीक है। ये हो गया Shape.
याद रखिएगा ये वाला लाइन। उसके बाद आता है कुछ बैक्टीरिया का Shape, ठीक है, जैसे कुछ बैक्टीरिया होता है गोला, ठीक है, राउंड Shape का होता है कुछ बैक्टीरिया, कैसा Shape, राउंड Shape, ठीक है, इसको बोला जाता है कॉकाई बोला जाता है, ठीक है, राउंड Shape बैक्टीरिया को। कुछ बैक्टीरिया का Shape रॉड जैसा होता है, कैसा होता है, रॉड जैसा, जैसे ऐसा रॉड Shape, ठीक है, रॉड Shape, इसको बोला जाता है बैसिलाई, ठीक है, या बैसिलस भी बोला जाता है। कुछ बैक्टीरिया का Shape कॉमा जैसा होता है, ऐसा कॉमा है ना, कॉमा जो कॉमा देते हो ना भाई, ऐसा ऐसा करके ऐसे, उसी टाइप का Shape है इसका, ठीक है, कॉमा Shape, कॉमा Shape, ठीक है। इसके लिए हम लोग टर्म यूज करते हैं विब्रियो। क्या बोला जाता है, विब्रियो। जैसे मान लीजिए कोलरा जो बीमारी होता है, ठीक है, तो वो होता है विब्रियो कोलरा बैक्टीरिया से, ठीक है, विब्रियो कोलरा बैक्टीरिया से होता है। अगर हम आपको बोलेंगे विब्रियो कोलरा का Shape कैसा होगा, तो विब्रियो का मतलब होता है कॉमा Shape, तो आप फटाक से बता दीजिएगा कि विब्रियो कोलरा का Shape कॉमा जैसा होता है, ठीक है, नाम से ही पता लग जाएगा, ठीक है। जैसे लिखा रहेगा लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, तो बताइए उस बैक्टीरिया का Shape कैसा होगा, रॉड जैसा। दही में जो बैक्टीरिया होता है रॉड जैसा बैक्टीरिया होता है, ठीक है, नाम से ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जैसे डिप्लोकोकस कहीं पर लिखा रहेगा, मतलब उस बैक्टीरिया का Shape कैसा होगा, राउंड, ठीक है। चलिए, यही सब कुछ बैक्टीरिया का Shape था। और भी हम लोग जैसे बात कर लेते हैं, जैसे मसल्स का सेल, मसल्स सेल का फोटो देखिए हो बुक में, मसल्स सेल, ठीक है, मसल्स का cell. Nerve cell, nerve cell का देखे हो बुक में बना रहता है फोटो, एक कॉमन सा फोटो मैं आपको नर्व सेल का बनाना सिखाते, एकदम आसान, ठीक है। बस ऐसा गोला कीजिए और ऐसे ऐसे स्टार बना दीजिए, ठीक है, ऐसे लाइन खींचिए ऐसे, ठीक है, और ऐसे बना दीजिए। और भी आगे टूटता चला जाता है, बहुत सारा चीज में टूटा होता है, ठीक है।
ये क्या है? नर्व सेल है, ठीक है, नर्व सेल। ये एकदम आसान डायग्राम है, ठीक है, जिसको आप बना सकते हैं, ऐसा लाइनिंग खींच खींच के आप बना सकते हैं, ठीक है। और नर्व सेल के बारे में हम आपको पढ़ाएंगे क्लास टेंथ में, क्लास टेंथ का बायोलॉजी का चैप्टर नंबर टू में हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। इसके बारे में पूरा डिटेल में हम आपको बताएंगे, पूरा मैकेनिज्म इसका समझाएंगे। फिर आता है मसल सेल। मसल्स के बारे में आपको क्लास नाइन्थ में भी टिश्यू चैप्टर में पढ़ना है एकदम डिटेल में, ठीक है। तो अब बात आता है मसल्स का Shape कैसा होता है, तो मसल्स का इस टाइप का होता है, ठीक है, इस टाइप का Shape. तो मसल सेल और नर्व सेल का आप लोग Shape देखिए, ये कैसा है, लंबा सा है, लंबा लॉन्ग, और पतला भी है, लॉन्ग एंड थिन। तो यही सब था कुछ सेल का Shape. इसको छाप लीजिए, छापिए तो छापिए जल्दी, छाप लिए। चलिए, और भी बैक्टीरिया का एक Shape दिया होता है जिसको बोला जाता है स्पाइरल Shape, ठीक है, स्पाइरिलम बोला जाता है उस बैक्टीरिया को, स्पाइरल Shape वाले को क्या बोला जाता है, स्पाइरिलम, ठीक है। तो वो बैक्टीरिया कैसा होगा, स्पाइरल Shape ऐसा। अरे भाई वो स्पाइरल वाला कॉपी देखो ना, ऐसे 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 गोल गोल घुमा हुआ, वैसा ही बैक्टीरिया रहेगा, ऐसे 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 स्पाइरल। कैसा है, स्पाइरल Shape, स्पाइरिलम। इसको भी याद कर लीजिएगा, ये एक छूट गया था उस टाइम, ये आपके सिलेबस में नहीं है फिर भी बता दिया, ठीक है। जितना Class 8 में कोटा में पढ़ाया जाता है, ठीक है, कोटा का जो सबसे बेस्ट कोचिंग है उसमें जितना पढ़ाया जाता है वो टोटल चीज आपको यहाँ पढ़ाया जा रहा है पूरा, ठीक है, कुछ भी मैं छोड़ नहीं रहा हूं।
एट्थ तक वैसा सेम टू सेम है। नाइन टेन को भी मैं वैसा ही पढ़ाने का कोशिश कर रहा हूँ, और नाइन टेन का जब टेंथ तक पूरा खत्म हो जाएगा उसके बाद और भी बहुत सारा ओलंपियाड होता है, जैसे एन एस ओ, I M O ये सब होता है ना, वैसे ही इंटरनेशनल ओलंपियाड भी बहुत सारा होता है, तो उसमें थोड़ा हायर लेवल पूछता है, मतलब पूरा इलेवन ट्वेल्थ में इंटर कर जाएगा। जब मैं टेंथ तक पूरा खत्म करा दूंगा फिर मैं वहां भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, उससे आगे भी बढ़ के पढ़ाऊंगा, मतलब इंटरनेशनल ओलंपियाड के लिए भी, ठीक है। लेकिन पहले जब तक इतना खत्म होगा तब उसके लिए अगले साल पढ़ाऊंगा, इस साल नहीं हो पाएगा उतना। जब आप लोग क्लास नाइन में चले जाएंगे उस टाइम में वो जरूर पढ़ाऊंगा, ठीक है। कोशिश करूंगा कि एक ही वीडियो में पूरा आ जाए, मतलब पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में पढ़ा दूंगा, एक बार शुरू करके पूरा खत्म, ठीक है। जैसे अमीबा का थोड़ा Shape के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। अमीबा का Shape कैसा होता है बताइए? नॉट डेफिनेट, फिक्स Shape नहीं होता है। जो जो मैं आपको पहले बताया था वो सब फिर से एक बार लिखा देता हूँ, ठीक है। जैसा मन है वैसा बना दीजिए, ठीक है, जैसा मन वैसा बना दीजिए। कैसा Shape? कोई फिक्स नहीं है, डेफिनेट Shape उसका नहीं है। अमीबा का Shape हमेशा क्या हो रहा होता है? चेंज हो रहा होता है जरूरत के हिसाब से। क्या होता है? जरूरत के हिसाब से चेंज हो रहा होता है। अमीबा का जो ये Shape है, ठीक है, इसमें ये जो निकला हुआ है, ठीक है, निकला हुआ है, निकला हुआ जो बाहर कोई भी चीज होता है उसको बोला जाता है प्रोजेक्शन। क्या बोला जाता है? प्रोजेक्शन। क्या बोला जाता है? प्रोजेक्शन। ये वर्ड याद रखिएगा, कहीं पर भी प्रोजेक्शन वर्ड यूज कर दिया जाता है। जैसे मुंह पर आपका नाक एक प्रोजेक्शन है, निकला हुआ है, ठीक है। तो अमीबा का Shape कैसा है? चेंजिंग Shape है, मतलब उसका Shape फिक्स नहीं होता है। ये जो प्रोजेक्शन होता है ना अमीबा में, इसको बोला जाता है स्यूडोपोडिया। क्या बोला जाता है? स्यूडोपोडिया। स्यूडो का मतलब होता है नकली, पोडिया का मतलब होता है टांग, पैर, मतलब इसका वो नकली पैर है, ठीक है। स्यूडोपोडिया नकली पैर है। जब जरूरत पड़ेगा तो ये खाना ले लेगा, जब जरूरत पड़ेगा तो ये उससे मूव भी कर लेगा, मतलब जैसे वो जिस समय जो चीज का जरूरत होगा सब वो उसी से करेगा। और ऐसा नहीं है सिर्फ यही एक प्रोजेक्शन है, यहां से भी कर सकता है, यहां से भी, यहां से भी, जहां से मन करेगा वहां से वो अपना खाना खाएगा। कोई श्योर नहीं है कि वो वहीं से खाएगा, जहां मन करेगा वहां से खाएगा, कोई उसको रोकने वाला नहीं है। क्या चीज का फोटो है? अमीबा का है, लिख दिया वो भी, ठीक है।
प्रोजेक्शन जो होता है वो ना अपीयर और डिसअपियर होते रहता है। कभी वो प्रोजेक्शन, ये जो स्यूडोपोडिया है, कभी वो अपीयर होगा, ठीक है, मतलब दिखाई देगा, और कभी वो डिसअपियर होगा, मतलब गायब हो जाएगा। Sometimes appear and sometimes disappear. जब वो खाना खा रहा होता है तब उसका दिखाई देगा, खाना खाते समय अपीयर होगा, फिर बाद में गायब हो जाएगा। जब मूव कर रहा होता है तब उसको दिखाई देता है, जब चलेगा, चलेगा क्या चीज से, फल्स फीट से, ठीक है। तो अपीयर और डिसअपियर, अपीयर ये सब कब हो रहा होता है, जब वो खा रहा होता है। खाने के लिए हम लोग वर्ड यूज करते हैं फीड्स। और वो जब घूम रहा होता है, मूव कर रहा होता है, उस समय उसका स्यूडोपोडिया अपीयर और डिसअपियर हो रहा होता है, ठीक है। जैसे ये जो ल्यूकोसाइट था, ये हो गया अमीबा के बारे में, थोड़ा सा डिटेल में सबके बारे में बता देता हूं। जो ल्यूकोसाइट था आपका डब्ल्यूबीसीएस, इसके बारे में भी मैं आपको बता दिया था। वो जब कीड़ा को मार रहा होता है, ठीक है, डिस्ट्रॉय कर रहा होता है जर्म को, ठीक है, जो जर्म है जो कि बाहरी चीज अटैक कर दिया बॉडी में, जब उसको मार रहा होता है, हमारे बॉडी में जो डब्ल्यूबीसीएस होता है, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक है, जिसको हम लोग ल्यूकोसाइट बोलते हैं, वही हमारे बॉडी में पैथोजन सबको, कीड़ा सबको पकड़ पकड़ के मारता है, ठीक है, जो भी बाहरी चीज आएगा उसको पकड़ के मार देगा। जब वो जर्म को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है तब इसका Shape कैसा होता है, इरेगुलर। कैसा Shape होता है उस समय उसका, इरेगुलर। कैसा होगा, इरेगुलर, राइट। और जब वो नॉर्मली कहा, हमारे जब बॉडी में वो सर्क्यूलेट हो रहा होता है, जब हमारे बॉडी वो मूव कर रहा होता है, तब उसका Shape होता है राउंड, ठीक है। उसका Shape कैसा होता है, राउंड। कब, ड्यूरिंग सर्कुलेशन, ठीक है। इसको छाप लीजिए, छाप लिए इतना, एक मिनट, चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, ठीक है। मसल सेल के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं।
ठीक है, ये हो गया आपका मसल्स का सेल, ठीक है, मसल सेल। ये जो मांस होता है ना, मांसपेशियां, उसका सेल है, ऐसा ही होता है। क्या है ये? मसल सेल। इसके बारे में हम आपको थोड़ा सा अभी बताए थे। मसल सेल ये कैसा होता है? लंबा होता है, क्वाइट लॉन्ग है, ठीक है, अच्छा खासा लंबा होता है, लंबा है, देख रहे हैं लंबा, ठीक है। पतला होता है, ठीक है, कैसा होता है? पतला होता है, ये भी हम आपको बताए थे। और ये कैसा है? पतला है। ऐसा ये क्यों है? ठीक है, ऐसा क्यों है? ताकि वो एक्सपेंड कर सके और वो कॉन्ट्रैक्ट कर सके। क्यों है ऐसा, क्यों है बताइए? ये पतला और लंबा क्यों है? ताकि वो फैल सके, एक्सपेंड कर सके और ये सिकुड़ भी सके, इसीलिए वो पतला और लंबा है। क्यों है? Due to expansion and contraction, ताकि वो एक्सपेंड कर सके और सिकुड़ सके, कॉन्ट्रैक्ट कर सके, राइट, ठीक है। नर्व सेल का फोटो आप अभी बनाए थे, नर्व सेल का, ये हो गया मसल सेल का। नर्व सेल का कैसा था बताइए? ब्रांच था। कैसा था? ब्रांच था, ब्रांचिंग में था, ठीक है, ब्रांच लाइक सेल, ठीक है। इसी का एक और नाम होता है न्यूरॉन, लिख लीजिए, ठीक है, न्यूरॉन। इसी का दूसरा नाम होता है न्यूरॉन। इसका काम होता है रिसीव और ट्रांसफर करना मैसेजेस को। कोई भी जो मैसेज है ना उसको ट्रांसफर करना और रिसीव करना। जैसे मान लीजिए कोई भी गर्म चीज है, ठीक है, कोई भी गर्म बर्तन है, उसको यहाँ पर लाकर हम ऐसे सटा दिए, क्या होगा? इस, इस चीज को वो मैसेज को पहले क्या करेगा? रिसीव करेगा, और वो क्या करेगा? एक नर्व से दूसरे नर्व को, उससे तीसरा, उससे चौथा, उससे चौथा, ऐसे चार पाँच छह सात ऐसे करके वो हमारे ब्रेन तक पहुंचकर हमको मैसेज दे देता है कि कोई भी चीज टच हुआ है, ठीक है। और बहुत छोटे टाइम में होता है, मिली सेकेंड में होता है, ठीक है, मतलब सेकेंड का बहुत छोटा पार्ट में होता है, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है बताइए? Receive and transfer messages, receives and transfers of messages, messages को रिसीव कराना और ट्रांसफर करना, ठीक है। किसका काम होता है? नर्व सेल का, ठीक है। इसके बारे में आप कहां पढ़िएगा? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर में, क्लास ट्वेल्थ, सॉरी टेंथ में, ठीक है। कहां पढ़िएगा बता देता हूं, ये मैं बताया था आपको पहले भी, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, क्लास टेन में, ठीक है, इवन क्लास इलेवन में भी पढ़ना है अगर पढ़िएगा तो। I think second last chapter class eleventh का चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है। इतना समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग थोड़ा नाक के बारे में पढ़ लेते हैं। आपका जो नोज का लाइनिंग होता है, नोज का, नाक का जो अंदर का सरफेस है, उसको थोड़ा हम बना के देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपके नाक के अंदर का ऐसा सरफेस है, ठीक है, मतलब मान लीजिए ना नाक का जो अंदर आपका होल है ना, इसका छोटा सा एरिया को हम लोग कट करके देख रहे हैं। इसमें ना छोटा छोटा हेयर पाया जाता है। नाक के अंदर क्या होता है, छोटा छोटा हेयर पाया जाता है। क्या पाया जाता है, हेयर, ठीक है, हेयर लाइक प्रोजेक्शन है। ये क्या है बताइए, hair like projection. Projection word अभी मैं यूज किया था ना, वो लिख दिया, ठीक है। प्रोजेक्शन का मतलब क्या होता है जल्दी बताओ, आउटग्रोथ, मतलब कोई भी चीज बाहर जो निकला होता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोजेक्शन। वो क्या है, हेयर जैसा प्रोजेक्शन निकला हुआ है। इस प्रोजेक्शन को बोला जाता है सीलिया। क्या, क्या बोला जाता है, कॉल्ड एज सीलिया। ये प्रोजेक्शन क्या है, नाक में जो निकला हुआ है हेयर, उसको क्या बोला जाता है, सीलिया। वहां पर पाया जाता है स्टिकी म्यूकस। क्या पाया जाता है, स्टिकी म्यूकस, मतलब चिपचिपा लिक्विड पाया जाता है। म्यूकस क्या है, वो जो चिपचिपा लिक्विड है वही है। स्टिकी मतलब चिपचिपा, म्यूकस मतलब लिक्विड जो नाक में पाया जाता है, स्टिकी म्यूकस। और उसमें क्या हो रहा होता है, ये जो ये जो आप हेयर जैसा देख रहे हैं, इसका मूवमेंट हो रहा होता है, ठीक है। मतलब अगर नाक में कोई भी कचरा घुसना चाहेगा तो अंदर घुस नहीं पाएगा। नाक में जो हेयर है उसको क्या करेगा, फिल्टर कर लेगा, ठीक है, फिल्टर कर लेगा और अंदर जाने से रोक देगा। अगर अंदर इंटर भी करना चाहेगा तो उसको वो बाहर की ओर धक्का मारने का कोशिश करेगा। वैसे मूवमेंट को बोला जाता है लैसिंग मूवमेंट। लैसिंग मूवमेंट क्या बोला जाता है, स्टिकी म्यूकस। और क्या होता है, लैसिंग मूवमेंट होता है, क्या चीज का, सीलिया का। एक बार ये ओलंपियाड में पूछ लिया था कैसा मूवमेंट होता है सीलिया का, तो लैसिंग मूवमेंट, ठीक है। इससे क्या फायदा होता है, keeps the germ and dust away. क्या फायदा होता है लैसिंग मूवमेंट से, keeps the dust and germs दूर, ठीक है। जर्म्स और डस्ट को क्या करेगा, दूर भगाएगा। ये वाला जो नाक के अंदर में हेयर लाइक प्रोजेक्शन है वो, ठीक है। समझ में आता है इतना सभी लोगों को। चलिए इतना हो गया। देखिए आपके बॉडी में जो स्किन का सेल है ना, वो पूरा जिंदगी भर डिवाइड कर रहा होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर कुछ भी डैमेज होगा वो हमेशा रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। स्किन सेल क्या होगा, grow throughout the life, throughout the life, ठीक है। पूरा जिंदगी भर कभी भी डैमेज होगा तो वो रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो हमारा न्यूरॉन है, जो हमारा जो ब्रेन का सेल है, ठीक है, वो 18 साल बाद फिर से डिवाइड नहीं होता है। ब्रेन का जो आपका सेल है, दिमाग का सेल, वो ना डिडंट ग्रो आफ्टर 18 साल। अगर आपका एज 18 क्रॉस कर जाता है उसके बाद आपका ब्रेन का सेल अपना नंबर नहीं बढ़ाएगा, ठीक है। यही एक बार ओलंपियाड में पूछ ले हुए था, क्या पूछा था, रुक जाइए पॉइंट में बता देता हूँ। हम्म, कहाँ गया, अभी देखा था मैं कहीं पर क्वेश्चन। हम्म, ये पूछे हुए हैं, brain cell do not grow in number after certain age that is after 18 years, ऐसा पूछ लिया था एक बार ओलंपियाड में। ये आंसर का मैं आपको लाइन बता दिया, सेल हैव ए फिक्स। हम्म, चलिए हो गया, इतना समझ में आ गया। अब देखिए, अब ये जो सेल सब है ना, इसका लाइफ स्पान फिक्स होता है, मतलब इसका जीवन काल फिक्स होता है। कितना होता है कोई भी सेल का जीवन काल, वो मैं आपको बताता हूँ। थोड़ा इसको समझने का कोशिश कीजिएगा, इसमें बच्चा सबको थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। हेडिंग डालिए छोटा सा, life span of सेल, ठीक है। लाइफ स्पान क्या होता है? The period from birth to natural death. क्या है? Period from birth to natural death, ठीक है। कोई भी चीज जिसका जन्म होता है और वो मरता है, उतना दिन का जो समय होता है एवरेज पीरियड, उसी को बोला जाता है लाइफ स्पान, ठीक है। तो वैसे ही आपका जो स्किन का सेल है, जो स्किन सेल है, ठीक है, वो ना 19 दिन पर, ठीक है, वो रिप्लेस हो जाता है। जैसे हाथ में हमारा जो भी पूरा बॉडी में सेल है वो लगातार रिप्लेस हो रहा होता है। तो जैसे आपके हाथ में जो यहाँ पर सेल प्रेजेंट है, ठीक है, ये ना आने वाले अगले 19 दिन में चेंज हो गया रहा होगा, रिप्लेस हो गया रहा होगा, ठीक है। इसीलिए जो घाव वगैरह होता है वो 19 दिन 20 दिन महीना भर में पूरा रिपेयर हो जाता है, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत घाव जो होता है वो 15-20 दिन में पूरा रिपेयर हो जाता है, महीना भर में।
ठीक है, अगर छोटा मोटा घाव है तब। जैसे आपका जो आईलेस होता है वो तीन से चार महीने में हट जाता है। आईलेस, आईलेस कितना दिन? तीन से चार मंथ। ये भी पूछ लिया था भाई साहब एक बार ओलंपियाड में, पूछो पूछ लेता है। आपका जो लीवर का सेल है, ठीक है, लीवर सेल, लीवर समझते हो ना, लीवर कहाँ होता है, नहीं पता है तो क्लास टेंथ में फिर से हम आपको पढ़ाएंगे। वो दो से चार साल पर क्या होता है, रिप्लेस हो जाता है। आपका जो बोन सेल है, आपका जो हड्डी का सेल है, ठीक है, वो ना आने वाले पंद्रह से बीस साल में वो रिप्लेस हो जाता है, ठीक है, पंद्रह बीस पच्चीस इसी रेंज में रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। जैसे आपके जो हाथ में हड्डी अभी प्रेजेंट रहेगा, इसका अगर आप कंपैरिजन आने वाले बीस साल बाद करोगे तब क्या होगा, चेंज हो गया रहेगा, रिप्लेस हो गया रहेगा, ठीक है। लेकिन कुछ लोग इसको गलत तरीके से समझ लेते हैं, मतलब उसका कहना रहता है जो हड्डी पुराना वाला चला कहाँ जाता है, अरे भाई कहीं जाता नहीं है, ठीक है। जैसे आपका हाथ में स्किन है, ठीक है, तो जो पुराना सेल है वो मर जाएगा, उसके जगह पर नया सेल आएगा, और वो लगातार पुराना होते रहता है और मरते रहता है। सेल का एक साइकिल चलता है, सेल डिवाइड लगातार कर रहा होता है और उसका एक प्रॉपर साइकिल चलता है। Cell cycle and cell division, ये एक चैप्टर भी है क्लास इलेवेंथ में, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद जैसे आरबीसीएस का भी एक लिख लीजिए, ये भी पूछ लिया था, रेड से लिख देता हूं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आरबीसीएस का सबको याद रहना चाहिए, चार महीना होता है, ठीक है। रुक जाइए, बुक में देख लेता हूँ क्या सब दे रखा है। स्किन दे रखा है, ठीक है, आईलेस दे रखा है, RBCS, liver cell, bone cell, यही सब दे रखा है, स्पर्म भी दे रखा है दो महीना, ठीक है, छोड़ दीजिए अब, बस इतना हो गया। अब बात आता है कि सेल का साइज कैसा होता है। सेल का साइज के बारे में हम लोग थोड़ा सा बातें कर लेते हैं, कौन सा सेल सबसे बड़ा होता है, ठीक है। ये हो गया life span of cell, कितना दिन वो सेल जिंदा रहेगा। अब आता है साइजेज ऑफ सेल्स। अब ये जो सेल है इसका साइज कैसा कैसा हो सकता है, तो जो दुनिया में सबसे बड़ा जो सेल होता है वो होता है एग ऑफ ऑस्ट्रिच, ठीक है, लार्जेस्ट सेल। एग जो होता है ऑस्ट्रिच का, वो दुनिया का सबसे बड़ा सेल होता है, लार्जेस्ट सेल, ठीक है, पूरा दुनिया भर में।
ठीक है, पूरा दुनिया भर में सबसे जो बड़ा सेल होता है वो एग होता है ऑस्ट्रिच का। ऑस्ट्रिच का अंडा इतना बड़ा होता है, ठीक है, इतना बड़ा, वो सिंगल सेल का बना होता है, बस एक ही सेल का वो अंडा होता है। जैसे मुर्गी का जो अंडा छोटा सा आप देखते हो वो एक ही सेल होता है, जैसे ऑस्ट्रिच का अंडा एक सेल, तो वो एक जो ऑस्ट्रिच का होता है वो largest cell in the world है, सबसे बड़ा सेल, ठीक है। हमारे बॉडी में जो सबसे लंबा सेल है ना वो होता है न्यूरॉन, ठीक है, नर्व सेल, जिसका अभी आप फोटो बनाए थे, ये भी याद रखिएगा। न्यूरॉन क्या कैसा सेल है? लॉन्गेस्ट सेल, सबसे लंबा, ठीक है। लार्जेस्ट मतलब बड़ा, लॉन्गेस्ट मतलब लंबा, ठीक है। लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट में कंफ्यूज नहीं होइएगा। फिर आता है आरबीसीएस, हमारे बॉडी में सबसे छोटा सेल। आरबीसीएस कैसा है? Smallest cell in our body. ये पूरा याद रखिएगा, पूरा ओलंपियाड का क्वेश्चन है। Smallest cell in our body. दुनिया का सबसे छोटा सेल पता है माइकोप्लाज्मा का होता है। क्या चीज का? माइकोप्लाज्मा, जिसको पीपीएलओ भी बोला जाता है, ठीक है। इतना लिख लिए, क्या बोला जाता है? पीपीएलओ, या इसी को एक और चीज बोला जाता है माइकोप्लाज्मा, ठीक है। दोनों में, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, इसके बारे में हम आपको क्लास इलेवेंथ में पढ़ाएंगे, ठीक है। माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ में क्या डिफरेंस होता है, इलेवेंथ में भी बहुत कम दे रखा है। ये जो होता है दुनिया का सबसे छोटा सेल होता है, smallest cell in the world, smallest cell in the world, दुनिया का सबसे छोटा सेल है। किसी के दिमाग में आएगा कि पीपीएलओ का फुल फॉर्म क्या होता है, वो भी लिख लीजिए, ये भी पूछ लिया था कभी ओलंपियाड में। Pleuro pneumonia like organism, pleuro pneumonia like organism, ये एक बैक्टीरिया होता है, ठीक है। कहाँ लिख दूं? लिख देता हूं बगल में। ये क्या है? एक बैक्टीरिया है पीपीएलओ, या इसी को माइकोप्लाज्मा भी बोल दिया जाता है। इसको छाप लीजिए तो दिख रहा है क्लियर? हाँ दिख रहा है, छाप लिए इतना। आगे बढ़े, चलिए अब हेडिंग डालिए growth and division of cells.
नया हेडिंग डालिए, growth and division of cell. कोई भी सेल डिवाइड कैसे कैसे करता है उसके बारे में हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए आपके हाथ में एक, हाथ में या कहीं पर भी एक नया सेल फॉर्म हुआ, ठीक है, ये क्या हुआ, नया सेल फॉर्म हुआ, ठीक है। वो कैसा होगा, नया सेल छोटा होगा। कोई भी सेल जो फॉर्म होगा वो कैसा होगा, छोटा होगा। उसके बाद ही खूब खाएगा पिएगा, ठीक है, खाना पीना इसको मिलेगा बढ़िया से, सेल को फूड वूड लेगा, ठीक है। जब ये खूब खाना पीना खाएगा तब क्या होगा, इसका साइज ग्रो कर जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए छोटा है तो और बड़ा हो गया, साइज ग्रो कर गया, साइज इसका इंक्रीज हुआ। उसके बाद क्या होगा, इसका जो ग्रोथ होता है ना, एक टाइम बाद जाकर रुक जाता है, ठीक है। एक टाइम बाद इसका ग्रोथ रुक जाता है, रुक जाइए बताता हूँ क्या हुआ, इसका साइज इंक्रीज हुआ। उसके बाद ये जो सेल का जो ग्रोथ होता है ना, एक लिमिट होता है, फिक्स होता है, उससे ज्यादा सेल का ग्रोथ नहीं हो पाएगा। तो इसका जो ग्रोथ है वो कैसा है, लिमिट है, फिक्स है भाई कि तुम इससे ज्यादा नहीं बढ़ सकते हो, इससे ज्यादा वो ग्रो नहीं करेगा। एक उसका मैक्सिमम साइज पे जाएगा, क्रिटिकल साइज पे, उसके बाद ये क्या हो जाएगा, टूट जाएगा दो पार्ट में। क्या होगा, दो पार्ट में टूट जाएगा, दो पार्ट में वो टूट गया, ठीक है, दो पार्ट में डिवाइड कर गया कोई भी सेल, ठीक है। सेल डिवीजन इसी को बोला जाता है, इसी प्रोसेस को सेल डिवीजन बोला जाता है। कोई भी सेल है वो दो पार्ट में हो जाएगा, सेल डिवाइड कर गया, ठीक है। ये नया सेल एक बनेगा, जैसे न्यू सेल मान लीजिए न्यू सेल है, ठीक है, तो वो क्या होगा, जैसे न्यू सेल को हम बोलते हैं डॉटर सेल, डॉटर सेल, ठीक है। इसको याद रखिएगा, हर जगह पे लिखा मिलेगा आपको डॉटर सेल, इसका मतलब होता है नया सेल, ठीक है। ये सेल डिवीजन प्रोसेस से सेल बना, ठीक है। किस प्रोसेस से बना, इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, सेल का विभाजन, मतलब सेल को बांटना। The process by which new cell are form known as cell division. The process by which new cells are formed. उसी प्रोसेस को बोला जाता है सेल डिवीजन। ठीक है, ये जो सेल डिवीजन है ना, प्रोसेस लगातार चल रहा होता है। जैसे आपके जो बॉडी के अंदर ब्लड है उसमें लगातार सेल मर रहा होता है और लगातार सेल बन रहा होता है। ब्लड सेल्स में मिलियंस में सेल डाई हो रहा होता है और रिप्लेस हो रहा होता है। ये जो आपका ब्लड सेल्स है, ठीक है, उसमें मिलियंस ऑफ सेल्स मर रहा होता है and millions of cells form. ठीक है, कुछ सेल मिलियंस के संख्या में सेल मर रहा होता है एंड मिलियंस के संख्या में सेल क्या हो रहा होता है, फॉर्म हो रहा होता है। ठीक है, ईच सेकेंड, हर सेकेंड का बात कर रहा हूं, हर सेकेंड, ईच सेकेंड, ये भी लिख लीजिए। मतलब एक सेकेंड के बारे में हम आपको बता रहे हैं, एक सेकेंड में मिलियंस में सेल मर रहा है, मिलियंस में सेल बन रहा है ब्लड के अंदर। लेकिन एक ही सेल ऐसा होता है जो कि नहीं मर, मतलब एक बार मर गया उसके बाद जिंदा नहीं होता, वो सेल क्या है, मतलब अपना नंबर नहीं बढ़ाता, वो सेल है ब्रेन वाला न्यूरॉन। ठीक है, इसलिए किसी आदमी को माथा पर नहीं मारा जाता है, और मार देगा तो वो आदमी का फिर का रिपेयरिंग नहीं होता है नर्व सेल का। नर्व सेल, नर्व सेल्स इसी को क्या बोला जाता है, न्यूरॉन बोला जाता है। कहाँ पाया जाता है, आंख में कि कान में कि पेट में, कहाँ पाया जाता है? ब्रेन वाला जो सेल है न्यूरॉन कहाँ होता है बताएंगे आपको, हर जगह होता है। Can not be replace once they die, can not replace once they die. ठीक है, पाया कहाँ जाता है, ब्रेन में, और कैसे कैसे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है सबके बारे में आप पढ़िएगा कुछ टाइम बाद। अगर ये डैमेज हो गया तो इसका इंजरी हील नहीं होगा। क्या इसका इंजरी हील हो पाएगा बताइए तो? अगर ये डैमेज हो गया, इंजरी हुआ, तो इसका हीलिंग होगा? नहीं होगा हीलिंग, कभी नहीं हीलिंग होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि सेल में आखिर होता क्या सब है। ठीक है, थोड़ा सा आपको हम ओवरव्यू देते हैं सेल का, ऊपर ऊपर से सेल के बारे में आपको बताते हैं। ठीक है, कॉपी में हेडिंग डालिए structure and functions of cell. क्या डालिए, structure and functions of cells. ठीक है, सेल का आपको स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। ठीक है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है सबका बॉडी क्या चीज का बना होता है? सेल का बना होता है। ये तो आपको पता लग चुका होगा। चाहे वो प्लांट का हो, प्लांट में रहेगा तो प्लांट सेल, एनिमल में रहेगा एनिमल सेल, ठीक है, और बैक्टीरिया तैक्टीरिया जो भी है सबका बॉडी सेल का ही बना होगा, ठीक है। आप लिख दीजिए एक चीज और, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, उसका भी बॉडी सेल का ही बना होगा। मेनली हम प्लांट और एनिमल के बारे में बातें कर लेते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में आप पढ़िएगा क्लास नाइन का डाइवर्सिटी इन ऑर्गेनिज्म चैप्टर में, ठीक है। अब ये जो प्लांट सेल होता है वो होता कैसा है? सिंपली किसी भी शेप का हो सकता है। जैसे मान लीजिए हम लोग मोस्ट कॉमनली ऐसा बना दिए, ठीक है, तो एनिमल का भी सेल बना देते हैं ऐसा ही, ठीक है। लेकिन प्लांट और एनिमल सेल में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जैसे मान लीजिए प्लांट का ऐसा सेल है, एनिमल का ऐसा सेल है, दोनों का सेल एक ही जैसा है, ठीक है। ये जो सेल के बाहर कवरिंग होता है, एक जो कवर लगा हुआ है सेल के बाहर, जो कवर लगा हुआ है, इस कवर को बोला जाता है Plasma membrane. क्या बोला जाता है? साथ साथ बोलिए मेरे साथ साथ, Plasma membrane, या इसी का एक और नाम होता है सेल मेम्ब्रेन। शॉर्ट में इसको आप बोल सकते हो पीएम, Plasma membrane. ये कौन सा लेयर है? पीएम है, Plasma membrane, ठीक है। प्लांट सेल हो चाहे वो एनिमल सेल हो, सबके बाहर क्या है? एक कवर लगा हुआ है जिसका नाम है Plasma membrane या सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। अब ये जो सेल होता है ना, इसके अंदर पानी भरा होता है, ठीक है, लिक्विड टाइप का चीज होता है। कैसा होता है लिक्विड, सबके बारे में हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। इस लिक्विड का नाम होता है Cytoplasm, ठीक है। क्या नाम होता है इस लिक्विड का नाम? क्या है? Cytoplasm. दोनों में पाया जाता है, चाहे वो प्लांट सेल हो चाहे वो एनिमल सेल हो, दोनों में पाया जाता है। अब ये जो लिक्विड वाला चीज है ना, इसके अंदर में एक बॉल पाया जाता है, गेंद, गेंद जैसा चीज, ठीक है। तो उस गेंद को भी हम लोग बना लेते हैं ऐसा, ठीक है। चाहे वो प्लांट का हो चाहे एनिमल का हो, प्लांट सेल और एनिमल सेल में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, करीब करीब सिमिलर ही होता है। ये क्या है? बॉल नुमा कुछ स्ट्रक्चर है, इसका नाम दे दिया गया न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस नाम दे दिया गया। पहले जो हम लोग सेल के बारे में जानते थे बस इतना ही जानते थे, क्योंकि हमारे पास माइक्रो microscope होता ही नहीं था, सिंपल वाला microscope था, ठीक है। लेंस उन्स लगा के हम लोग कैसे कैसे करके देखते थे, ठीक है। तो उसमें ऐसा दिख रहा था कि सेल के अंदर कुछ बॉल प्रेजेंट है जिसका नाम न्यूक्लियस है, फिर Plasma membrane. उसके बाद बहुत टाइम बाद एडवांस microscope सब आया, जैसे इलेक्ट्रॉन microscope आई थिंक 1950 के करीब आया था, 1950 के करीब। उसके बाद ही Plasma membrane का स्टडी हो पाया। Plasma membrane नहीं, कोई भी चीज के बारे में और चीज के बारे में आपको पता लगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया। Nucleus क्या होता है पता लगा, पता लग गया। Cytoplasm क्या है? लिक्विड है, ठीक है, लिक्विड जिसमें क्या है, Nucleus प्रेजेंट है। जेल के टाइप होता है पूरा, ये नहीं कि पूरा लिक्विड है पानी जैसा है, जेली होता है, जेली लाइक, ठीक है, लाइक जेली। कैसा होता है Cytoplasm? कैसा है? जेली जैसा। अब ये जो Cytoplasm है ना, इसके अंदर बहुत सारा चीज और भी पाया जाता है, ठीक है। मेनी स्मॉल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट, उसको हम बोलते हैं, बहुत सारा अदर चीज भी पाया जाता है, अदर चीज ही बोल दीजिए अभी, अदर थिंग्स ऑल्सो प्रेजेंट, ठीक है। और उस चीज का नाम क्या है? ऑर्गेनेल्स, ठीक है। उस चीज का नाम क्या है? ऑर्गेनेल्स। और कई लोग इसे ऑर्गेनेली भी पढ़ देते हैं, जो पढ़ने का आपका इच्छा है वो पढ़िए, ठीक है। तो सेल ऑर्गेनेल्स इसके अंदर में बहुत सारा पाया जाता है। क्या क्या पाया जाता है सबके बारे में हम आपको बताएंगे। जैसे मान लीजिए आदमी है तो आदमी जानवर सब घर में रहता है बंद, लेकिन प्लांट क्या है, बाहर प्रेजेंट रहता है, बाहर, ठीक है, बाहर प्लांट रहता है घर के बाहर। तो इसके ऊपर भगवान एगो और कवर चढ़ा दिए कि चल बेटा तू एगो और कपड़ा पहन ले, जितना सेल है सबके ऊपर एगो और कपड़ा पढ़ा, पहना दिए भगवान, ठीक है। क्या किए, एक और कपड़ा पहना दिए, एक और कपड़ा। इस कपड़ा का नाम है Cell wall. क्या नाम है? Cell wall, ठीक है। एक और इसको बाउंड्री से घेर दिए भगवान, बेचारा गरीब आदमी है, बाहर रहता है, ठीक है। तो इसके ऊपर एक और एडिशनल कवरिंग भगवान दे दिए जिसका नाम है Cell wall. Cell wall क्या है? Additional covering in plant cell, additional covering, ठीक है। आज हम आपको क्या क्या बताएं, ये जो मान लीजिए ये ऐसा अगर सेल है, ठीक है, तो इसका नाम क्या है? पीएम, Plasma membrane. इसके अंदर क्या प्रेजेंट रहेगा? Nucleus. इसके चारों तरफ क्या रहेगा? लिक्विड, जिस लिक्विड का नाम क्या है? Cytoplasm. अगर ये एनिमल सेल है तो ऐसा होगा, अगर प्लांट सेल है तो इसके बाहर एक और कवरिंग होगा जिसका नाम क्या है? Cell wall, ठीक है। और Plasma membrane अंदर वाला हो गया, ठीक है, और बाहर वाला Cell wall. इतना बस याद रखिएगा, ठीक है। और माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सेल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया होता है तो उसमें भी Cell wall प्रेजेंट होता है। इसके बारे में आप डाइवर्सिटी चैप्टर में पढ़िएगा Class 9 में, बहुत ज्यादा इसके बारे में हम छेड़कर आपको परेशान नहीं करेंगे, ठीक है। आज का लेक्चर हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले लेक्चर में हम आपको पढ़ाएंगे सेल मेम्ब्रेन के बारे में, उसके बाद हम आपको बताएंगे Cell wall के बारे में, ठीक है। आई होप इतना आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best, bye bye.